Hi welcome to Bollywood Chalte Chalte with Shashi Wadia. हमने गूगल को लास्ट एपिसोड में कंफ्यूज किया था और एक सवाल पूछा था। आप जानते हैं गूगल ने क्या किया? उसने ये जवाब दे दिया कि एकता कपूर को 2012 में एक दादा साहेब फाल्के का अवार्ड मिला था और वो साक्षी तन्वर और राम कपूर को भी एकता कपूर की सीरियल के लिए अवार्ड मिला था। बड़े अच्छे लगते हैं। गूगल जी, आप बड़े अच्छे लगते हैं, लेकिन ये जवाब आपके अच्छे नहीं लगते। आप फिर से काम पे लग जाइए। शायद इस एपिसोड में भी मैं बताने वाला नहीं हूँ। और नेक्स्ट एपिसोड तक मैं आपको फिर से चैलेंज देता हूँ कि आप मुझे बताइए कि Dada Saheb Phalke, pioneer of Indian film industry, Ekta Kapoor के साथ कैसे जुड़े थे, मतलब लिंक दोनों के बीच की क्या है। मतलब गूगल जी काम पे लग जाइए। ओके, हाँ तो हम लोग अपनी बात स्टार्ट कर देते हैं। हाँ गूगल जी, अगर आपको जवाब नहीं मिला ना तो आपस की बात है, टेंशन मत लीजिएगा। नेक्स्ट एपिसोड में मैं जवाब दे दूंगा और उसके बाद आप भी केबीसी में इस जवाब का सवाल का जवाब दे सकते हैं अमित जी के सामने बैठ के। और केबीसी वाले तो ये सवाल पूछेंगे नहीं क्योंकि इसका जवाब तो मैं दे चुका रहूँगा। फिर भी गूगल जी मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। ओके, तो हम लिंक करते हैं पिछले एपिसोड की। 1912 मतलब नाइन, उन्नीस सौ बारह नहीं, उन्नीस सौ बीस, नाइनटीन ट्वेंटी में हम बाबूराव पेंटर जी की बातें करते हैं। पेंटर जी ने 1920 में एक फिल्म अनाउंस की, मतलब उस पर उसे काम चालू कर दिया, शूटिंग स्टार्ट कर दी। फिल्म का नाम था सैरिंद्री। अब जब तक मैं सैरिंद्री की बात नहीं बताऊं तब तक आपको आप उसमें अपने आप को जोड़ नहीं पाएंगे। मैं थोड़ा फटाफट बता दूंगा। महाभारत में कौरव ने पांडव को वनवास पे भेज दिया। ओके, वहाँ पर उसमें ये कहा गया था कि आखिरी जो साल है वो उन्होंने अज्ञातवास में बिताना है, मतलब कि उन्होंने शहर में आ जाना है, वो जंगल में अब नहीं रहना है, शहर में रहो, बट आप किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि ये पांडव है। इस तरह से मतलब चेंज कर गया अपने अपनी पहचान छुपा के।
रहना है। तो एक चैलेंज थी, अगर उसमें कहीं पकड़े गए तो फिर से उन्हें एक्सटेंशन मतलब फिर से उन्हें जाना पड़ेगा जंगल में। तो ज़ाहिर की बात है कि वो कौरव भी इसमें एक्टिव हो जाएँगे इस साल में। तो कौरव पांडव ने इस अज्ञातवास के लिए एक नगर चुना, उसका नाम था विराट नगर। विराट नगर में विराट राजा के पास उन्होंने आश्रय लिया। उनको तो लगा कि एक ब्राह्मण कुटुंब है, वो मेरे पास आश्रय आश्रय लेने आया है, तो उनको उन्होंने अपने पास रख दिया, बोले आप यहाँ रह सकते हो। विराट राजा don't know कि ये लोग पांडव है, ओके। तो उनका साला था, विराट राजा का साला था जिसका नाम था कीचक। वो उनका सेनापति था और बहुत ही बलवान था, मतलब स्ट्रांग मैन। उसकी नज़र द्रौपदी जी पे खराब हो गई। अब सा, सारे पांडव अलग अलग रोल में थे, मतलब कनेक्टिंग नहीं थे, मतलब विराट राजा के लिए या किसी के लिए। तो द्रौपदी भी एक सैरिंद्री नाम का कैरेक्टर कर रही थी। तो सैरिंद्री पर उनकी नज़र बिगड़ गई कीचक की, और वो सो स्ट्रॉन्ग कि उसके सामने कोई भिड़ नहीं सकता था। तो भिड़ू ऐसा हुआ कि जब ये पता चला भीमसेन को, तो ज़ाहिर सी बात है भीमसेन तो कितने क्रोधी थे आप जानते हैं, और कितने बलवान थे। उन्होंने क्या कहा, उन्होंने एक प्लान किया और सैरिंद्री को कहा, मतलब द्रौपदी को कहा, you don't know गो, आप वहाँ मत जाना, कीचक कीचक ने जहाँ बुलाया। और वो साड़ी पहन के कीचक के पास रात के वक्त पहुँचते हैं और उसके बाद <laughs> भीमसेन ने कीचक की बजा डाली, ऐसे छोटे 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 टुकड़े कर दिए और इतना दर्दनाक मौत उसको दी। मतलब जब सुबह को सुबह पता चला कि कीचक मर गया, कीचक मर गया, तो किसने मारा, किसने मारा, किसने मारा, हस्तिना हस्तिनापुर तक बात पहुँच गई कि कीचक का वध हुआ। तो वो समझ गए कि वो काम सिर्फ भीमसेन का ही हो सकता है। वैसा ही वैसा ही टेरिफिक किलिंग की शूटिंग पेंटर पेंटर साहब ने की अपनी फिल्म में, क्योंकि बहुत अच्छे कैमरामैन थे, ट्रिक फोटोग्राफी मास्टर थे। इतना भयानक दिखाया उस कीचक वध को, किलिंग को, कि फिल्म जब नोवेल्टी में लगी ना तो मर्दों के रोंगटे खड़े हो गए। मर्दों के रोंगटे इसलिए खड़े हो गए क्योंकि बाकी लेडीज़ थी वो वैक्सीन करवा के आई थी, तो उनके रोंगटे खड़े नहीं हुए, लेकिन लोग चीख पड़े, नोवेल्टी में चीख पड़े। नोवेल्टी है बट नोवेल्टी थिएटर में चीख पड़े, तो चीख की आवाज़ सेंसर तक पहुँच गई। अब सेंसर बोर्ड बना था सिर्फ पॉलिटिकल चीज़ों के लिए, लेकिन उन्होंने पहली बार इस पे ऑब्जेक्शन लिया और इस सीन को काट दिया गया। तो सेंसर का पहला बकरा कहिए तो ये सैरिंद्री था। और ये इस तरह से सेंसर फ़िल्म लाइन के गले में आ गया और तब से अभी तक चल रहा है। तो सैरिंध्री को तो बचा लिया भीमसेन ने, लेकिन सेंसर से पेंटर बाबू नहीं बच सके। लेकिन फिर भी वो सीन इतना अच्छा इतना अच्छा इतना अच्छा था कि क्रिटिकल अवार्ड और कमर्शियल मतलब पब्लिक के लिए भी वो फ़िल्म बहुत ही पॉपुलर हुई। मतलब दोनों तरह से बाबूराव पेंटर जी को नवाजा गया। इस तरह से उन्हें बहुत बड़ी अच्छी सफलता मिली। उसके बाद क्या हुआ, हम नेक्स्ट एपिसोड में बताएँगे। गूगल जी, आप काम पे लगना। नमस्ते।